नश्काल दोस्तों स्वागत अब सबका एक नए वीडियो के अंदर ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत जादा इंपोर्टन्ट होने वाली है क्योंकि जैसा आप बहुत लोग यूटूब पे देखते हो और बहुत यूटूबर्स आपको बताते हैं कि कहीं न कहीं क्लिक बेट करना जरूरी है पर मैं एक चीज आप लोगो बताना चाहता हूं एक सचा ही आप लोगो बताने वाला हूं कि क्लिक बेट करना भी कहीं न कहीं आपको भारी पर सकता है ऐसा ही एक चैनल के साथ हुआ वो भाई आपको खुद बताएंगे और क्या उनसे गलती हुई थी वो मैं आप लोगो पहले बता दोता हूँ उनके चैनल पे वो एप्स के रिलेटेड वीडियो बनाया करते थे तो उन्होंने एक वीडियो बनाया कि एक नंबर से दो वाटसप कैसे चलाएं इस पे उन्होंने बताया और उसके बाद उनके इस वीडियो पे भी कम्यूनिटी वर्निंग आया कम्यूनिटी वर्निंग स्ट्राइक आया जो कि आपको एक तरीके से माफ करतिया जाता है पहली पर दूसरी बार में उन्हों ही क्या किया था clickbait किया clickbait कैसा किया पहले आप समझो clickbait कैसा किया जैसे कि उन्हों ने वीडियो के अंदर बताया कि जैसे जो भी आपको वीडियो देखने के लिए मिलते हैं यूटुब पर कि कैसे आप अपने मोयल का कॉल डिटेल निकाल सकते हो किसी भी मौयल का कॉल डिटेल निकाल सकते हो तो उन्होंने वीडियो के अंदर बताया था कि यह जो वीडियो बनते हैं वह सब फरजी होते हैं फेक होते हैं आपको बेवकूप बनाया जाता है ठीक है पर उन्होंने थम्नेल कैसा बनाया था आप खुद thumbnail देख सकते हो, मैं यहाँ thumbnail लगा दे रहा हूँ, उन्होंने पताया थी कि call detail कैसे निकाले, तो एक clickbait था, यह clickbait मतलब लोग इस पे जान करके आएं और click करें, और इनकी video को देखें, जो title भी रखा था अपने video का, वो भी यह रिखागा कि, जैसे आप call detail निकाले, English मे रखा है, हिंदी में रखा, तो उन्होंने रखा होगा, इस तरह, YouTube ने इनकी videos को नहीं देखा, और इनके thumbnail और टाइटल को देख करके, इनके channel पे community guideline strike दे दिया, ठीक है, community guideline strike कितना powerful चीज होता है, वो आप जानते ही हो, आपके channel पे पढ़ जाती है, तो आपके channel पे uploading, community post करन सारा चीज बंद हो जाता है, साथ ही साथ, अगर जो community guideline आ गया तो आप समझा, आप एक खाई की तरफ खड़े हो, अगर तीसरा आ गया ता आपका channel ही दाया हो जाता है, तो क्या गलती हुई थी आप भाई से, तो मेरा नाम है राम गुपाल गुट्टा, और दोस्तो मेरा ए अपने चैनल पर लास्ट से काम करता है, मेरा चैनल 16 या 17 मार्च को मोनेटाइज होने वारा था, क्योंकि दोस्तों पंदरा इतारिक को केटेजिया पूरा हो गया था, लेकिन दोस्तों मेरा एक वीडियो था, कि एक नंबर से दो वार्स अप कैसे चलाएं, उस पर दोस्तों पंदरा तारिक को यूटुब में कम्यूटी गाइडलाइन इस्ट्राइक दे दिया, जिसके होचे से दोस्तों मैं मोनेटाइज नहीं कर पाया अपने चैनल को, और मैं बहुत ज्यादा प्रेसान हो गया, लेकिन दोस्तों मैंने फिर से काम किया कि चलिए तीन महीने बाद म निकाल कर दिखाया था और ना ही कोई ऐसी जैनमें ठीक बताई से जिसकी मदद से आप जैनमें को डिकेल निगाल पाया, फिर भी दोस्तों कर मेरे उस वीडियो पर दूसरा कम्यूटी गाइडलाइन इस्ट्राइक आज सकता है, तो दोस्तों तीन महीने में कभी भी मेरे कि सब्सक्राइब कर सकता है, मैं तो बहुत ज्यादा परिसान हूं, दोस्तों कुछ समझ में नहीं आ रहा क्या कुनूं, लेकिन दोस्तों मैं हार नहीं मान से हुए एक अपना दूसरा चैनल बनाया हूं, गोपाल एक्स्पेरिमेंट करके वीडियो अपलोड करता हूं, तो आ लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रेशन में दिया है, वहां से दोस्तों आप चेक आउट कर लीजिए, और प्लीज दोस्तों सब्सक्राइब जरूर करिए, सपोर्ट जरूर करिएगा, क्योंकि आपको पता ही है कि यूट्यूब पर सक्षज होने के लिए 1,000 सब्सक्राइब चैनल भी यूट्यूब से रिमूब हो सकता है, तो प्लीज दोस्तों अपने भाई को सपोर्ट करें, और आप भी साधान हो जाए, कभी भी ऐसा वीडियो ना बनाए, जो कम्यूटी गाइडलाइन को वालेट करें, और इस चैनल अनुपम राजफूर को भी सब्सक्राब कर सब्सक्राइब करें, तो देखें आपने, यह गलती हुई थी भाई से, और भाई के चैनल पर अभी दो कम्यूटी काइडलाइन श्राइक आ चुके हैं, वह सकता अब यूटूब इनके चैनल पर तीसरा कम्यूटी काइडलाइन दे के इनका चैनल ही बिलूप्त कर दे, आपको यूटूब पर काम कैसे करना है, मैं इसलिए ऐसी वीडियो लाता हूं कि आप लोगों समझ आए कि कैसे आप वीडियो मतले यूटूब पर काम कर सको क्या गलती ना करो जिससे आपका चैनल डिलीट ना हो टर्मिनेट ना हो यूटूब के नजर में आकि वह आपका एकजित ना है तो इस तरह आ यह गलति आप कभी मत करना वीडियो अगर अच्छा लगत लाइक करना शेयर करना दोस्तों सता चैनल पे नए हो चैनल को सबस्क्राइब करना प्रिस करना ऐसे इंत्रेसी वीडियो आप चैनल पर मिलती रहें एगें किसी नेक्स्ट फिन तक त झाल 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 झाल